ये हमारी जितनी भी ह्यूमन एक्टिविटी होती है उसका एक नतीजा ज़रूर होता है। उसका सबसे बड़ा नतीजा जो है वो एयर पोल्यूशन है। हर कोई भी एक्टिविटी ले लें आप, सिर्फ गाड़ी चला रहे हैं उसका तो बहुत बड़ा अफेक्ट पड़ता है एयर पोल्यूशन के ऊपर। कार्बन डाइऑक्साइड कितनी सारी निकलेगी उसका सारा एयर पोल्यूशन के ऊपर अफेक्ट पड़ता है। कोई भी ज़रा सा भी काम ले लें, आपका कंस्ट्रक्शन है ना, शहर बनते हैं, लोग शहर में रहते हैं, कंस्ट्रक्शन में क्या सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है? सीमेंट की। और सीमेंट इंडस्ट्री कार्बन डाइऑक्साइड के बाद जो जो ट्रांसपोर्ट रिलेटेड पोल्यूशन है उसके बाद तो जो सबसे ज़्यादा पोल्यूशन होता है वो सीमेंट इंडस्ट्री का आता है। पार्टिकुलेट मैटर की हम बात करेंगे आगे चल के, पी एम टू पॉइंट फाइव या पी एम टेन, ये सारी चीज़ें सीमेंट इंडस्ट्री से आती हैं। और सीमेंट जो बनती है वो इसको पत्थर को लेके जलाते हैं तो उससे ही बनती है ना, पोर्टलैंड सीमेंट। वो जलती कैसी है? वो जलने का मतलब यही होता है कि वो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड उसमें से निकले। तो सीमेंट इंडस्ट्री बहुत पोल्यूटेड पोल्यूशन उसमें होता है। कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी, कोई ऐसी ह्यूमन एक्टिविटी नहीं है जिससे पोल्यूशन ना हो। अब वो सारी बात होती है कम से कम करने की, है ना? और जो भी पोल्यूशन होगा उसके यकीनन ह्यूमन हेल्थ पे अफेक्ट पड़ेगा। पर बात वही होती है कि कम से कम हेल्थ पे अफेक्ट पड़ने की। आ, कुछ लोग खुशकिस्मत होते हैं कि किसी ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पे अफलासी ना हो, अफलास ना हो, तो वहाँ पे कुछ चीज़ें और ऐसी ईजाद हो जाती हैं कि हवा साफ़ हो जाती है, कुछ कॉन्शियसनेस भी होती है, कुछ कल्चरल भी होता है। कुछ जगह ऐसा होता है कि पावर्टी जो है वो कुछ करने नहीं दे पाती, जैसे हम अभी देखेंगे कि क्या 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 होता है यहाँ पे। तो उसमें देखना पड़ता है कि सोर्स क्या है उसका पोल्यूशन का, और कितने लोगों का अफेक्ट पड़ा है, क्या पड़ा है, और उसका Economic इफ़ेक्ट कितना है, और उसका ह्यूमन सेहत पे और जानों पे कितना अफेक्ट कर पड़ा है। तो उन सबको मिला के फिर देखना पड़ता है कि कोई भी जो एक्टिविटी है वो वैलिड है कि नहीं, अगर नहीं है तो उसको फिर करेक्ट किस तरह से किया जाए। तो ये economic and human cost of air pollution, इस पे इस मॉड्यूल में उस पर तज़किरा करेंगे। तो ये ये आप देखें, ये ये जो पॉपुलेशन जो है हमारी किस तरीके से बढ़ रही है। दो हिस्से हैं इसके और दोनों में फ़र्क देख लें कितना बड़ा है। जो कि जो भी डेवलप्ड नेशन है ना, वो उनकी पॉपुलेशन देखें कितनी है और उसका ग्रोथ देखें कितनी है। वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वगैरह के बाद तो ग्रोथ तो उनकी भी हुई थी, लेकिन बहुत कम और बहुत ही बहुत ही कम उस पर जाके वो फ्लैट हो गई है।
अब बहुत सारे ममालिक हैं, अमेरिका में तो ग्रोथ थोड़ी मेंटेन करते हैं वो इमिग्रेशन से, लेकिन यूरोप वगैरह में जहाँ पे अब तक के इमिग्रेशन का इतना वो नहीं था, अभी शुरू हुआ है सारा झगड़ा, पहले तो इतना नहीं था, तो वहाँ पे उनकी जो ग्रोथ थी वो नेगेटिव होती जा रही थी। अगर आप कर्व देखें ना तो ऐसे लग रहा है कि जैसे कुछ उसमें उनकी पॉपुलेशन कम हो रही हो, टोटल पॉपुलेशन। बाकी जो डेवलपिंग नेशंस है ना उनकी पॉपुलेशन <laughs> देखें और कंपेयर करें। अब वो ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत है नहीं, चाइना है, इंडिया है, ये दोनों अब इनकी इकोनॉमी काफ़ी बड़ी होती जा रही है, बेहतर होती जा रही है, लेकिन अभी तक तो वो भी डेवलपिंग नेशन ही कहलाते हैं ना। तो अब वो उसमें अब वो 1.1 बिलियन इनके, 1.1 बिलियन उनके, ढाई बिलियन तो उनके ही हो गए। तो आठ बिलियन में से एक चौथाई तो सिर्फ ये दो मुल्क में लगा लें। बाकी जो पाकिस्तान की तरह 240 मिलियन, ऐसे कोई 11-12 मुल्क हैं जिनकी 100 मिलियन से ज़्यादा पॉपुलेशन है, और ज़्यादातर जो है जापान को छोड़ दें, एक आध ऐसी चीज़ें जिनको छोड़ दें, बाकी मैक्सिको वगैरह हुआ, इथियोपिया, नाइजीरिया हुआ, ये सारे जो हैं डेवलपिंग नेशंस में आते हैं जिनकी Economic कंडीशन इतनी ज़्यादा बेहतर नहीं है। लेकिन सारी तो दो दो गड़बड़ हो गई ना यहाँ पे, एक तो पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा हो गई और उसके अलावा Economic कंडीशंस इतनी वो रिलेटेड हैं, ये नहीं कि वो टोटली अनरिलेटेड हैं, वो दोनों को बड़ा संभाल के चलना पड़ता है। चाइना की समझ में बात आ गई कि ये किस तरह इतनी बड़ी कौम को इतना इस्तेमाल किया जाए कि उसको इसका Economic बेनिफिट हो। अब वो जब आप जाएंगे, सड़क बन रही है तो आधी औरतें काम कर रही हैं, आधे मर्द काम कर रहे हैं, तो सारी जो 51% है उनकी औरतों की तादाद, वो 51% वो Economic उसके अंदर लगी हुई है। वो हमारा कल्चरल मसला है, वो नहीं कि ये अच्छा है या वो बुरा है, लेकिन कम अज़ कम वो इन्वॉल्व ज़रूर हैं Economic प्रोग्रेस के अंदर। अब हमारा कल्चर ऐसा है कि जिसमें इस, इसका ऐसा काम करने का थोड़ा सा कम होता है मौका, तो वो आ, वो आधी से तकरीबन आधी जो है ना, पचास फ़ीसद हमारी जो पॉपुलेशन है वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाती डायरेक्टली। अब उसका अब आप और भी आर्ग्यूमेंट्स हैं कि बच्चों को घर में बढ़ाना वो भी एक बहुत बड़ी बात है ना Economic. ये जो वेस्टर्न इकोनॉमी है वो अपनी इक्वेशन में उसको नहीं डालते कि जो औरतों का काम जो घर में बैठ के उन्होंने किया, अगर उनकी ख्वाहिश ये कि बच्चों को पहला बढ़ाएं तो वो उसकी वैल्यू है ना, उसकी वैल्यू करके लगाएं ज़रा। वो अगर वैल्यू करके लगाएंगे तो हम जो बड़ी बड़ी इकानमी से उनसे बड़ी हमारी इकानमी बन जाएगी। लेकिन वो वेस्टर्न फार्मूला फार्मूला में फिट नहीं होते वो। और अब अनफॉर्चुनेटली अभी तक हम एक ही फार्मूला इस्तेमाल करते हैं, वो वेस्टर्न फार्मूला। उन्हीं के हिसाब से आईएमएफ जो है वो वेस्टर्न इंस्टीट्यूशन है, हालांकि तो है तो इंटरनेशनल, लेकिन सारी फंडिंग उसकी वेस्टर्न आती है, तो वही फॉलो करना पड़ता है जो आईएमएफ का वो फार्मूले होते हैं। इकोनॉमी जो हम Economics जब पढ़ते हैं वो कभी किसी किसी जगह पे आके इस्लामिक Economics पढ़ लेते हैं ना, वरना अगर बाकी जो किताबें तो सारी वो वेस्टर्न इकानमी पढ़ते हैं, एडम स्मिथ से चलती है सारी कहानी। अब सूद का हिसाब कर लें, अब मैं दूसरी जगह जा रहा हूँ, हालांकि उस तरफ मुझे जाना नहीं चाहिए। अब सूद का हिसाब है हमारे पास, बग़ैर सूद इकानमी है, लेकिन हमारे पास टैक्स है, इतना बड़ा टैक्स है कि अगर हम साल के साल वो जितना ज़कात और फितरा देते रहेंगे ना तो कोई बन ही नहीं सकता इतना बड़ा मिलियनर, अगर अपने हकीकी तौर पे जितने दे सके तो वो मनी हमेशा रोल में रहती है, वो कितनी बड़ी उसमें Economic एडवांटेज होती है। लेकिन वो हम वो फॉलो नहीं करते, हम मिला मिलू के कर लेते हैं, उससे काम नहीं बनता, या फिर वेस्टर्न करते हैं, वो बिल्कुल हमारे कल्चर से बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो बहरहाल ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये सारी दुनिया की जितनी भी डेवलपिंग नेशंस हैं उनका ये मसला ये है कि वो अपना कल्चर, अपनी वैल्यूज़, अपना सिस्टम डेवलप करने के बजाय दूसरा कल्चर, दूसरी वैल्यू, दूसरे सिस्टम को देखने की कोशिश करते हैं और उसमें बड़ा झगड़ा हो जाता है, या इसको फॉलो नहीं कर पाते, उसको फॉलो नहीं कर पाते, बीच में टंगे रह जाते हैं। वो सारी कहानी नहीं है इसमें जिसकी बात मैं करना चाह रहा हूँ। मैं एयर क्वालिटी की बात कर रहा हूँ, यकीनन रिलेटेड है, पॉपुलेशन से रिलेटेड है, इकोनॉमी से रिलेटेड है। अब ये देखें, ये एक चार्ट है जिसमें मुल्कों की लाइफ एक्सपेक्टेंसी बताई है कि कितने कितने लोग कितने कितनी देर तक के रहते हैं। इसका और भी 2023 के भी नंबर, 2022 के तो मिल ही जाएंगे, ये 2017 के नंबर हैं। अब ऊपर एंडोरा वगैरह के 80 साल से ऊपर तक के छोटे से मुल्क है एंडोरा, कितनी हज़ार, ten thousand, twenty, hundred thousand population होगी एंडोरा की, बहुत छोटा सा लैंड लॉक कंट्री है यूरोप के अंदर। वो 80 साल से ज़्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी। यूएसए की 2017 में औरतों की जो थी वो लाइफ एक्सपेक्टेंसी इक्यासी साल थी और जो मेल की थी वो तकरीबन छिहत्तर साल थी। मेल की हमेशा कम होती है क्योंकि कल्चरली वो हमारा जेनेटिक्स ऐसा है कि ज़्यादातर पहले लोग शिकार करने मर्द ही जाते थे, कल हंटर गैदरर वाली जो सोसाइटी थी उस वजह से जेनेटिकली हम ऐसे हैं कि मर्द जो हैं वो कम ज़िंदा रहते हैं, औरतें जो हैं वो ज़्यादा देर तक ज़िंदा रहती हैं। ये चीज़ अफ्रीका में जाके बिल्कुल उल्टी हो जाती है, उसकी वजह मैं आपको समझाऊंगा कि क्या है। चाइना में 82 76, 82 औरतों की, 76 उम्र जो है ये मर्दों की है। अब ये ये ऊपर वाली कंट्रीज़ हैं, दिमाग में रखें, मतलब पिचहत्तर फीसद, पचहत्तर साल या अस्सी साल रख लें दिमाग में, एवरेज पिचहत्तर साल रख लें। अब उसको कंपेयर करें इन चीज़ों से जो नीचे वाले हैं। लेफ्ट पे देखें, सारी जो कंट्रीज़ हैं सब अफ्रीकन हैं, कोई इसमें एक कंट्री ऐसी नहीं है जो अफ्रीकन ना हो। जो वेस्टर्न हेमिस्फीयर की जो सबसे मुफलिस कंट्री है वो हेटी है, उसमें भी लाइफ एक्सपेक्टेंसी इनसे ज़्यादा है। और इनकी अब लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखें चालीस और तीस साल, यानी जो अच्छी जगह हैं उनसे आधी ज़िंदगी इनकी, आधी ज़िंदगी। अब वो आप ज़रा सोचें इनका क्या कसूर है जो यहाँ पे पैदा हुए हैं। सिर्फ कसूर ये है कि इस जगह पे पैदा हुए हैं ना, लेकिन वो अगर ये ग्लोबलाइजेशन देखें तो यहाँ जाके वो सब ग्लोबल ग्लोबलाइजेशन रह जाती है। जो अस्सी साल वाले हैं वो अपने उसी प्रैक्टिस में लगे रहते हैं, जो चालीस साल वाले हैं उनकी मरम्मत कोई नहीं होती।
तो ये एक बड़ा मसला है। अब उसमें सिर्फ मुफलिसी नहीं, और मुफलिसी से कनेक्टेड और जो एयर पोल्यूशन है उसकी बात कर रहा हूँ इस वक्त। तो वो इस एयर पोल्यूशन पे देखेंगे कि उससे क्या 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 फ़र्क पड़ता है। अब ये ऊपर बांग्लादेश वगैरह, ये जो उसमें पाकिस्तान में भी नीचे आता है उसका नंबर, हवा ख़राब होने की वजह से ज़िंदगी कितनी कम हो जाती है, दो सौ डेढ़ साल से दो साल तक के सिर्फ हवा ख़राब हवा अगर बचे तो, ये उन लोगों की स्टेटिस्टिक्स है। ये भी एक मज़ेदार बात है, जो मर जाते हैं वो मर जाते हैं, उनको वो जो छोटी उम्र में मरते हैं ना वो काउंट नहीं हो रहे हैं इसके अंदर। जो जी पाते हैं उनके एवरेज है कि उनकी उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी कम हो जाती है। तो दो दो साल, अगर दो साल सिर्फ हवा ख़राब होने की वजह से लगता तो नहीं क्या, लेकिन ये साठ, अगर अफ्रीका में अगर चालीस साल रहे उसमें से दो निकाल और दें इनकी ख़राबी की वजह से, तो फिर बचा गया। तो वो एक वो है। और फिर बहुत सारी चीज़ें जो अफेक्ट करती हैं, इस ग्राफ में देखें, जैसे मलेरिया वगैरह हुआ, एड्स हुआ, ये सब दिनों में है, जो पहले वाले ब्लॉक्स है ना, एक दो तीन चार पाँच, ये दिनों में है। उसके बाद देखेंगे अगर अल्कोहल, जहाँ पे लोगों को अब्यूज़ होता है, जहाँ पे पीने पिलाने का बहुत प्रॉब्लम होता है, उनको कोई एक साल ग्यारह महीने, ये तो वो बिल्कुल ईस्टर्न यूरोप से लेके पूरा वेस्टर्न यूरोप तक के ये काम चलता है कि ग्यारह महीने उनकी उम्र सिर्फ अल्कोहल अब्यूज़ की वजह से कम हो जाती है। अब लेफ़्ट की जो दो देखेंगे ना, एक स्मोकिंग और एक एयर पोल्यूशन, दोनों तकरीबन दो साल की जो है ना उम्र घटना। स्मोकिंग का तो आपको पता ही होगा क्या उसका वो होते हैं मसाइल, और लेकिन एयर पोल्यूशन जो हमारे आलूदा जो हवा होती है उसकी वजह से दो साल तक के इसके इनमें भी कम हो जाता है। और नीचे वाले इसमें मुख्तलिफ मुल्कों की नंबर मैंने दिए हुए हैं कि वहाँ पे कितने कितने कम हो जाते हैं इस सिलसिले के अंदर। अब ये मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन है ना जिन्होंने कैलकुलेट किया है कि कितने लोग मरते हैं टोटल। ज़िंदगी कम होना तो वो अलग बात है, मर जाते हैं लोग, वो मर कितने लोग मरते हैं वो देखिए मिलियंस के अंदर है ये, छः सात मिलियन के अंदर, कुछ आधे बाहर के पोल्यूशन की वजह से, आधे अंदर के पोल्यूशन की वजह से। बाहर का पोल्यूशन तो आपने देखा होगा, अगर बाहर जाएंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि धुंध होती है, धुंध में मिट्टी होती है, मिट्टी में कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ओजोन होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसका सारा मैं तफसील से आपको बताऊंगा। लेकिन अंदर क्या होता है, अंदर वही, अगर फॉर एग्जांपल जैसे अमेरिका वगैरह के अंदर जब सर्दी पड़ती है तो गर्मी के लिए कुछ जलाते हैं, जो पुअर, जो थोड़े से जिनकी इख्तिसादी हालात इतने अच्छे नहीं हो, उनको माशी हालात इतने अच्छे नहीं हो, तो वो कुछ घर में कुछ उल्टी सीधे जला के गर्म हो जाते हैं, उससे कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है। कार्बन मोनोऑक्साइड जो है बहुत जहरीली होती है, काफ़ी सारे लोग उसमें मर जाते हैं। उसके अलावा भी कोई भी फर्नीचर हो, कालीन नया आया, कालीन नए से वेपर्स निकलते हैं, वो वेपर्स आपके लिए अच्छे नहीं है, उससे भी काफ़ी नुकसान पहुंचता है। तो अंदरून जो नीच अंदर वाली हवा है उस उसमें ये नुकसान, आधे बाहर की हवा से मरते हैं, ज़्यादा शायद थोड़े बाहर की हवा से मरते मरते हैं, बाकी जो है वो घर आके भी मर जाते हैं। घर में भी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि जिससे कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड या दूसरे ऐसे केमिकल्स होते हैं जिससे वो निकल जाते हैं। अब ये सबको, अब इतने लोग मरे ना, इतनी ज़िंदगी कम हुई ना, उसका एक Economic फैक्टर निकलता है कि इसमें से कितने लोग जो मरे हैं वो कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते आपकी मईशत को, तो वो कैसे उसको कैलकुलेट करेंगे। तो लोगों ने किया हुआ, ये एक मैं आपको एक डेटा बता रहा हूँ ग्रीन पीस की तरफ से। ग्रीन पीस वाले थोड़ा से इसमें ज़्यादा मुलव्विस होते हैं ना इस चीज़ के, पोल्यूशन के अंदर। तो ये देखें कितनी बड़ी बड़े नंबर हैं ये। चाइना का 6.6 परसेंट, उनकी टोटल इकानमी का सात फीसद, सात फीसद बहुत बड़ी बात है ये, बहुत, ये कोई छोटा नंबर नहीं है। सिर्फ इस वजह से कम है कि उनकी एयर क्वालिटी जो है वो अच्छी नहीं है। चाइना की बात कर रहा हूँ, जबकि चाइना में जो टोटल हेल्थ जो है वो फिर भी गनीमत है। इंडिया का देखें 5.4 परसेंट, फाइव पॉइंट फोर परसेंट। बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखें आप जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे शिपिंग इंडस्ट्री का कंट्रीब्यूशन शायद दो तीन फीसद हो। अब ये 5.4 परसेंट की इकानमी सिर्फ हवा ख़राब होने की वजह से, जो कि बहुत आसानी से, बहुत आसानी से तो नहीं, लेकिन बहरहाल कुछ मेहनत से यकीनन सही हो जाती है। रशिया हुआ, जर्मनी, यूनाइटेड स्टेट्स का जो है three percent economy is lowered just because of the air pollution. ये बाकी देख लें ब्राज़ील में, फॉर्चुनेटली पता नहीं शायद उन्होंने कैलकुलेट नहीं किया ग्रीन पीस वालों ने पाकिस्तान के लिए, लेकिन मुझे इसका पाकिस्तान का एग्जैक्टली अंदाज़ा नहीं है कि कितनी इकानमी को फ़र्क पड़ता है, लेकिन यकीनन पड़ता होगा। अब देखें आप, आ, सर्दियों में कभी कभी ऐसा होता है कि मोटरवे बंद हो जाती है। मोटरवे बंद क्यों होती है? क्योंकि धुंध है। धुंध क्यों होती है? क्योंकि टेम्परेचर इन्वर्जन है। टेम्परेचर इन्वर्जन से जितना, वो अभी बताएंगे कि टेम्परेचर इन्वर्जन क्या होता है, जितना भी पोल्यूशन ज़मीन से निकल रहा है वो ऊपर नहीं जा सकता, वो वहीं ज़मीन के अंदर खड़ा रहता है, तो बिल्कुल नज़र नहीं आता कुछ। वो पानी भी होता है उसमें, पानी में फिर ये चीज़ें सब एब्जॉर्ब होती हैं, तो वो बिल्कुल अगर अगर आप उसको आप घर जाएं और अपनी नाक साफ़ करें तो काला काला नज़र आता है, वो क्या है? वो वो पानी तो है ही, लेकिन उसके अलावा, पानी के अलावा जितने भी पोल्यूशन बसों से, गाड़ियों से, इंडस्ट्री से, सीमेंट इंडस्ट्री से, गर्द उड़ने से, वो सारी चीज़ें जब जब आके हमारे जो उसमें आती हैं, सांसों में आती हैं, तो यकीनन जो रुक गया नाक में तो रुक गया, वो तो अच्छी बात है, जो अंदर चला गया उसका असर क्या होगा? वही होगा कि दो साल कमर कम हो गई उम्र किसी की, या जो जिनको जो छोटे बच्चे होते हैं या जो बड़े जो होते हैं वो जल्दी मर जाते हैं इस सिलसिले में। तो बहुत बड़ा ये माशरती नुकसान है 6.6 परसेंट। और चाइनीज़ इकानमी में से 6.6 परसेंट निकाल के उसको हवा ठीक करने में लगा दिया जाए तो सारा मसला ख़त्म हो जाता है। 6.6 परसेंट कितनी बड़ी इकानमी है, उसका कितना बड़ा नंबर होगा। वही हिसाब पाकिस्तान में भी है, वही हिसाब हर जगह यही फार्मूला है, कोई इतना बड़ा नहीं है कि आप उसका परसेंटेज निकालें अपनी इकानमी का, वो जितने पैसे आएंगे उसको आप ऐसी कार्रवाई में लगा दें कि हवा जो है बिल्कुल ठीक हो जाए। जैसे यह है, बाज़ जगह मुमकिन नहीं है, लेकिन हर बाकी जगह मुमकिन ये, जैसे यूरोपियन सिटीज़ में होता है, वो छोटे हैं, इतने बड़े नहीं हैं, लेकिन कोई कच्चा इलाका नहीं है वहाँ पे, या ईंटें लगाई हुई हैं तो गर्द वर्द उठने का कोई सवाल नहीं है, या फिर सब्ज़ा है तो कोई गर्द वहाँ से नहीं उठती, जो भी सब्ज़ा है उससे और भी अच्छी चीज़ें हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब होती है, ट्रीज़ लगाएं, और बहुत सारी ऐसी तरकीबें हैं जिससे हवा का क्वालिटी जो है उससे बेहतर हो सकती है।